वन रैंक वन पेंशन को लेकर एक और बड़ी अपडेट हमारे बीच आ पहुँची है। जी हाँ दोस्तों, हमारे पेंशन धारकों के बीच one rank one pension two revision, जिसका हमारे पेंशन धारक बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों अच्छी खासी पेंशन बढ़ोतरी और तीन साल का एरियर हमारे पेंशन धारकों को अब मिलने वाला। तो उसके इंतज़ार में जो बड़ी अपडेट का इंतज़ार हमारे पेंशन धारक कर रहे थे, वो बड़ी अपडेट अब निकल कर आ पहुँची है। जी हाँ, आप सभी को पता होगा मेजर जनरल सतबीर सिंह जी ने रक्षा मंत्री को लेटर लिखा था, उसको लेकर एक बड़ी अपडेट हमारे सभी पेंशन धारकों के बीच। तो जितने भी पेंशन धारक हमारे साथ जुड़े, एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए दोस्तों, और वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि बहुत ही बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ हम आप सभी के साथ आज जुड़े हैं। तो सबसे पहले स्क्रीन पर आप देख सकते हैं दोस्तों, मेजर जनरल सतबीर सिंह का ऑफिशियल ट्विटर पेज और उन्होंने ट्वीट किया है, लेटर रिटर्न टू ऑनरेबल रक्षा मंत्री regarding non payment of OROP arrear welfare एक जुलाई 2019 onward as per honourable Supreme Court judgment is enclosed. जी हाँ दोस्तों, उनके द्वारा कहा गया कि जो सरकार पेमेंट का जो है इम्प्लीमेंटेशन यानी कि एरियर और हमारा भुगतान नहीं कर रही है, O R O P two revision नहीं कर रही है, उसको लेकर सरकार को यहाँ पर लेटर लिखा देख सकते हो दोस्तों। रक्षा मंत्री को ये लेटर भेजा है, इसकी मैं थोड़ा आपको दिखा भी देता हूँ। जो लेटर है वो ये है, आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर दिखा रखा है। इसमें जो एक मिनट जूम कर देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, इसमें भी दिया गया है कि non implementation of honourable Supreme Court judgment date 16 March 2022 regarding payment of one rank one pension arrear जो है उसको लेकर ये लिखा गया है। आप तारीख देख सकते हैं इसमें जो 12 सितंबर 2022 को लेटर लिखा गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ऑनरेबल रक्षा मंत्री यानी कि राजनाथ सिंह को ये लेटर लिखा गया और इसमें एक बड़ी बात का जिक्र किया गया जो मैं भी आपको बताऊंगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं लेटर की जो है नेक्स्ट पेज है, इसमें एक बात कही गई है और वो है हमारे पेंशन धारकों के फ़ायदे की बात। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो है, may we request to the kindly issue instruction for the payment of arrear at the earliest and equalised pension along with eight percent interest from 16 June 2022 delayed period onward till date grant due justice to the ex serviceman and their dependents. यानी कि हमारे जो पेंशन धारक हैं और जो फैमिली पेंशन धारक हैं दोस्तों, उन सभी का जो पेंशन में इतना बड़ा डिले किया, आप सभी को पता होगा छः महीने का टाइम खा गई है मोदी सरकार। तो उसको लेकर अब हमारे पेंशन धारकों ने कहा कि अब भुगतान केंद्र सरकार जो सुप्रीम कोर्ट है उसके आदेशानुसार होगा। यहाँ पर आठ परसेंट इंटरेस्ट जो है दिया जाएगा मोदी सरकार की तरफ से, वरना हमारे पेंशन धारकों का जो है हम कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट का एक्शन लेंगे, जिसमें मोदी सरकार बुरी तरह से आखिरकार फंस जाएगी। तो दोस्तों ये बड़ा अपडेट आया है और इसी के साथ हम आपको एक चीज़ और दिखा देते दोस्तों। यहाँ पर नीचे कुछ हमारे पेंशन धारक उन्होंने रीट्वीट किए हैं, जिसका जवाब मेजर जनरल सतबीर सिंह ने दिया, जो कि बहुत से पेंशन धारकों के कंफ्यूजन है, आपके भी हो सकते हैं, वही आपके मन में भी क्या ये हो सकता। तो इस तरह के यहाँ पर कमेंट जो है रीट्वीट किए गए हैं। उसके बाद मेजर जनरल सतबीर सिंह ने उन सभी पेंशन धारकों का जो है यहाँ पर जवाब दिया गया। आप यहाँ पर देख भी सकते हैं दोस्तों हमारे पेंशन धारकों की ट्वीट और रीट्वीट। यहाँ पर एक ट्वीट किया गया जिसमें उन्होंने पूछा है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं नो कॉन्टेम्प्ट जो है पेटिशन या तो उन्होंने कहा कि जो कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट का आपने बताया था कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट, क्या वो अब एक्शन नहीं लोगे? तो यहाँ पर मेजर जनरल सतबीर सिंह ने कहा कि government application for extension of time is listed from 16 September 2022, decision on contempt of court after the hearing. उन्होंने कह दिया है कि जो आपकी हियरिंग होगी 16 सितंबर 2022 को टाइम एक्सटेंशन को लेकर जो सरकार ने टाइम एक्सटेंशन के लिए बोला है उसको लेकर जो हियरिंग होगी उसके बाद जो फैसला आता उसके बाद हम डिसीजन लेंगे कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट का। तो ये एक बड़ी अपडेट हमारे सभी पेंशन धारकों के लिए दोस्तों, क्योंकि हमारे पास कमेंट भी आते थे कि सर जो है कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट कहने की बातें लगाने की बातें चल रही थी, तो अब क्या रहा करंट स्टेटस क्या, तो ये आप यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, पूरी की पूरी क्लेरिफिकेशन हम आपको दिखा रहे हैं वन रैंक वन पेंशन से रिलेटेड। तो दोस्तों ये OROP से रिलेटेड बड़ी अपडेटें निकल कर आ रही थी जो हमने आपको बताई। यदि आप चाहते हैं जल्द से जल्द केंद्र सरकार पेंशन को रिवाइज कर दे तो एक बार नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर यस टाइप जरूर करिएगा, हमें भी पता लगे कितने हमारे पेंशन धारक एक्टिव मोड में और चाहते हैं जल्द से जल्द पेंशन रिवाइज हो। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ हमारे सभी पेंशन धारकों को। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।